Most abundant element on the earth है ऑक्सीजन। और मोस्ट अबंडेंट मेटल की बात करें ना अगर आप लोग, फर्स्ट नंबर पे जो आ रहा है वो है aluminium. Element having maximum tendency of the catenation तो हमारे भाई साहब वो कार्बन ही है, और पूरी ऑर्गेनिक केमिस्ट्री इन्हीं का कमाल है। ठीक है जी, ब्रांच्ड हो, अनब्रांच्ड हो, साइक्लिक हो, ओपन हो, जब भी। Non metal having highest melting boiling point वो भी कार्बन ही है। डायमंड आपने सुना होगा कार्बन से ही बना हुआ है। ठीक है जी। Metals showing highest oxidation state वो है osmium and ruthenium. Osmium and ruthenium जो आठवें ग्रुप के मेंबर है और मैक्सिमम ऑक्सीडेशन स्टेट 8 शो कर सकते हैं, ओ एस ओ फोर इसका एग्जांपल है। स्ट्रॉन्गेस्ट एल्कली वो सीजियम हाइड्रोक्साइड, एल्कली का मतलब यहाँ बेसिक नेचर से है। स्ट्रॉन्गेस्ट बेसिक ऑक्साइड वो है सीजियम का ही सारी रिस्पॉन्सिबिलिटी मिलेगी, सारी जिम्मेवारी सीजियम को मिलेगी। Best electricity conductor showing among the metals silver, तो ये टेंथ क्लास में भी आपसे मेटल्स नॉन मेटल में क्वेश्चन पूछा गया। Best electricity conductor among metals, best electricity conductor among non metals, आपको पता ही है नॉन मेटल तो इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी शो करते ही नहीं है, तो नॉन मेटल में अगर किसी का नाम लेना है तो वो है graphite. Liquid non metal bromine है। Element kept in water phosphorus, एक पी ब्लॉक एलिमेंट में क्वेश्चन पूछा जाता है। Element kept in kerosene first A का सिर्फ लिथियम को, लिथियम को भी क्यों छोड़ना है? क्योंकि इसकी डेंसिटी कम है, और जिसकी भी डेंसिटी कम है वो पानी पे फ्लोट करता है, तैरता है। ठीक है जी। एलिमेंट सबलाइम ऑन हीटिंग वो आयोडीन है, तो आयोडीन का सॉलिड लिक्विड, सॉलिड और गैस इजिली बन जाता है। नोबल मेटल्स आपको पता ही है जिनका फर्दर ऑक्सीडेशन नहीं हो सकता, gold and platinum. Metalloid elements जो कि आपको पीरियोडिक टेबल में इस टाइप से एक लेटर उतरते हुए नीचे दिखाई थी मैंने, ठीक है जी। सिलिकॉन आर्सेनिक हो गया आपके पास, tellurium, astatine, gallium and antimony हो गया। Non metals having metallic lustre वो है ग्रेफाइट पे और आयोडीन पे, पी ब्लॉक एलिमेंट में आपको ये बताया जाता है। हैवीएस्ट नेचुरली अकरिंग एलिमेंट है uranium. Poorest conductor of electricity है डायमंड, क्योंकि इलेक्ट्रॉन्स ही नहीं है इसके अंदर free. Hardest naturally occurring element वो है डायमंड।
लाइटेस्ट सॉलिड मेटल कौन है? लिथियम, जो कि तैरता है पानी के ऊपर। 90% ऑफ सन का मास वो हाइड्रोजन से बना हुआ है। एम्फोटेरिक ऑक्साइड पीछे भी आए थे, बेरिलियम और एल्यूमिनियम में डायगोनल रिलेशन है, BeO, Al2O3O, Al2O3। Zn जो कि हमारे डी ब्लॉक एलिमेंट की पहली ट्रांजिशन सीरीज का लास्ट मेंबर है, PbO, PbO2, SnO and SnO2 group number fourth के जो ऑक्साइड्स हैं, carbon, silicon, germanium, tin and lead, तो इनमें से कोई भी बेस नहीं बनता oxide. Neutral oxide of the non metal NO, CO, H2O, N2O और कार्बन मोनोऑक्साइड और एक NO, N2O, ये तो आप वैसे भी याद ही रखें। ड्राई आइस सॉलिड CO2 को बोला गया है। आर्टिफिशियल एक्सप्लोजिव टीएनटी हो गया, आरडीएक्स हो गया, रिसर्च एंड डेवलपमेंट एक्सप्लोजिव, जो आपको ट्वेल्थ क्लास के एल्डिहाइड कीटोन में पढ़ाया जाएगा कि यूरोट्रोपिन के नाइट्रेशन से हम आरडीएक्स बनाते हैं। Most abundant D block iron, लोहा ही लोहा है सब तरफ। Most abundant S block calcium. Highest density metals में osmium and iridium D block में बताते हैं हम लोग आपको। And highest density non metals में बोरोन, डेंस है, छोटा बहुत है। तो ये सारे के सारे हाईएस्ट लोएस्ट का एक सीरीज कंप्लीट हुई हमारी। तो यहाँ से फिर एनसीईआरटी के एक्सरसाइज और चैप्टर हमारा खत्म हो गया। इसका अलग सेक्शन रख लेते हैं हम लोग, अलग वीडियो आपको दे देते हैं जिसके अंदर आपको ये बताया जाएगा कि हाईएस्ट लोएस्ट और इसके अलावा जो हम कर चुके हैं ये क्वेश्चंस की अलग से सीरीज बना देते हैं हम लोग ना, जिसको आपको समझ सकते हैं एक्सरसाइज टू हो गया, वन एनसीईआरटी बेस्ड हो गई थी, ठीक है जी। तो इस पर हम अलग काम कर लेते हैं।